नमस्कार दर्शकों मैरे अबुकता आप सभी का स्वागत करती हूँ और लेकर चलते हैं बलोदा बजार की ब्लॉक फलारी से एक बड़ी खबर सामने आ रही है जहां पर पेट्रोल पंप के पास पलारी चले में पलारी ब्लॉक में सीमो की कार से एक बाइक जाटक रही है तेज रफ़तार बाइक जाटक रही है उसमें बताया जा रहा है कि जो यूवक गंबिर रूप से घायल हो गया है और उसे राइपूर रेफर किया गया है सीजी में रफ्तार का गहर है चारी सीएम की कार से जाब इडिक से रफ्तार बैक वहीं ये बात कर रहे हैं पलारी के पेट्रोल पम की पास की ये हाथसा हुआ है जहां पर यूवक जो गंबिर रूप से घायल हो गया है और उसे राइपूर रेफर कर दिया गया है बताया जा रहा है कि इससे पहले भी इसी जगह पर सरक हाथसे में दंपत्ती की हुई थी मौत हो गई थी और सीजी में रफ्तार का घर जारी है इससे बताया जा रहा है कि जो बाइक था हो बहुत कार तार आ रही थी और कार में जाकर तक्रावे और उससे जो युवक है वो काफी गंभीर हो गया है और उसे राइपूर के और रफर किया गया है बताया जारा कि इसकी स्थीथी काफी अभी देनी हैं और काफी गंभीर है CMO बीके लोन हरे बलोदा बजार से वापस लोट रहे तब ही यह हाथसा हुआ है इससे पहले भी इसी जगह पर पलारी पेट्रोल पंप के पास ही एक दमपत्ती ने सरक हाथसे में अपना दम तोर दिया था और सरक हाथसे में उनकी मौत हो गई थी पलारी में एक तेज रफ्तार बाइक सवार, CMO के कार से जाबिडी है और जिसमें बताया जा रहा है कि जो बाइक सवार था वो काफी गंभीर रूप से घायल हो गया उसे रैपुर रैफर किया गया है सीमो की कार से जाब रिड़ी वो बाइक और उसी जगह पे पलारी पेट्रोल पम के पास इससे पहले भी एक गंभीर हाथसा हो गया था जिसमें सरक हाथसे में जो दंपत्ती है उनकी मौत हो गई थी ये पहली बार ऐसा अचिडेंट नहीं हुआ है उस जगह पे ये दूसरी ब पहली बताया जा रही है और उसे राइपूर की और रेफर किया गया है तो सीजी में रफ्तार का कहर ऐसी जारी है एक के बाद एक एक एकसिडेंस हो रहे है इस तरीके से जो तेज रफ्तार बाइक चल रही है जिस तरीके से वाहन में रफ्तार बढ़ गई है उस तरीके का देखा जा रहा है कि इस रफ्तार की वज़े से सीमो की कार से बाइक टकरा गई और जो युवक है उसमें काफी गंबीर बताया जा रहा है बाइक के पर खच्चे उड़ गए हैं और उसे राइपूर की और रेफर किया गया है अब बने रहेगा हमारे साथ आईए लेते एक छोटा सबरेख